सोरी फोर कन्फ्यूजन का क्या आरत होता है या आज कि इस वीडियो में सीख लेती हैं सोरी फोर कन्फ्यूजन का मतलब होता है कि कन्फ्यूजन के लिए मुझे माफ करें या कन्फ्यूजन के लिए मुझे एक शमा करें यानि कि जब सामने वाले को ये लगता है कि उसकी किसी बात की वज़े से या किसी एक्षन की वज़े से आपको कोई confusion हुई है कोई दूविधा हुई है कोई भ्रम पैदा हुआ है तो उसके लिए वो कहता है sorry for confusion यानि कि गड़बड़ी के लिए एक शमा करें या भ्रम के confusion हुई है उसके लिए मुझे माप करें अब आप ऐसी ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बखवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें